हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with aman cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर फाइव, जो कि Class 9 के बच्चों के लिए विषय आपका विज्ञान है। डेट है जिसकी 16 September 2021। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे आपको सही प्रश्न दे रखे हैं, सही विकल्पों के सामने आपको गोले को पेन से सहायता से काला या कर देना है। तो आपको टेन क्वेश्चन दे रखे हैं, हर क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का है। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पादप कोशिका में कोशिका भित्ति का मुख्य घटक है। तो हमारी जो प्लांट्स कोशिका होती है, पादप कोशिका होती है, उसमें जो कोशिका भित्ति का मुख्य घटक क्या होता है? स्टार्च, प्रोटीन, सेल्यूलोज या प्रो या ए और सी दोनों। तो आपको पता है जो हमारी पादप कोशिका है उसमें सेल्यूलोज कोशिका भित्ति का मुख्य घटक होता है, जो कि हमारा जंतु कोशिकाओं में नहीं पाया जाता। तो इसमें आपका सी जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है, फूलों और फूलों में रंग किस लवक प्लास्टिक द्वारा प्रदान होता है? तो जो फूल में रंग और फूल फलों में रंग होता है वो कौन से प्लास्टिक के द्वारा प्रदान होता है? क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट या प्रोटोप्लास्ट। तो हमारा जो फलों में या फूलों में रंग जो होता है वो क्रोमोप्लास्ट के द्वारा प्रदान होता है। तो आप इसमें बी पे टिक कर लेंगे, आपका बी ऑप्शन इस पर करेक्ट हो जाएगा। फिर है सी, यानी क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, निम्नलिखित में कौन प्याज की कोशिका में तो उपस्थित होता है लेकिन कपोल कोशिका में नहीं होता? यानी कौन सी चीज़ है जो हमारी प्याज की कोशिका में होता है पर ठीक यानी कोशिका जो हमारी कपोल की कोशिका होता है उसमें नहीं होता। तो कोशिका भित्ति, केंद्रक, कोशिका द्रव या प्लाज्मा झिल्ली। तो आप देखिए इसमें जो हमारा तो हमारा ए जो ऑप्शन जो हमारा कोशिका भित्ति होती है वो प्याज की कोशिका में तो होती है पर हमारी वो कपोल की कोशिका में नहीं होती। तो आप इस पर ए पर टिक कर लेंगे, आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यदि हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, यदि हम लाल रक्त कणिकाओं को निम्नलिखित विलयन में रख दें तो किस विलयन में कोशिकाओं का आकार बढ़ जाएगा? यानी अगर हम जो रेड ब्लड सेल होती है, लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं, उन्हें हम इन सभी ये जो विलयन आपको बता रखे हैं इनमें डाल दें तो हमारी किसमें कोशिका जो है वो बढ़ जाएंगी, यानी उनका आकार बढ़ जाएगा। अति परासरण दाबी में, अल्प परासरण दाबी में, या दोनों में, या समपरासरण दाबी में। तो आपको पता है जो आकार जो है हमारा वो अल्प परासरण दाबी में बढ़ेगा। तो इसमें आपका बी जो है ऑप्शन वो आपका करेक्ट हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक कोशिका का उदाहरण है लेकिन एक पूर्ण जीव की तरह कार्य नहीं करता? यानी यानी इनमें से आपको बताना है, यानी एक कोशिका हो जिसमें पर वो पूर्ण जीवित, पूर्ण जो जीव होता है उसकी तरह कार्य नहीं करता। आपको पता है अमीबा हमारा एक कोशिका होता है, पैरामीशियम में हमारा एक कोशिका होता है पर वो पूर्ण जीव की तरह कार्य भी करते हैं, अपना एक्सक्रीम वो सारी प्रोसेसेस करते हैं। पर हमारी जो श्वेत रक्त कोशिका होती है वो एक कोशिका तो होती है उसमें, पर वो पूर्ण जीव की तरह कार्य नहीं करती, उसमें उसके साथ साथ और सेल्स भी होती है, वो कार्य करती है। तो वो अकेले तो कोई काम, वो अकेले तो बस एक ही कार्य कर पाएगी, पूर्ण जीव का कार्य तो कर नहीं पाएगी। तो आपका ए जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। सिक्स्थ है, निम्नलिखित में कौन प्रोटीन संश्लेषण में सम्मिलित नहीं है? तो प्रोटीन संश्लेषण में आपको पता है जो चिकनी ई आर होती है वो सम्मिलित नहीं होती। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, एक ऐसा कोशिका विभाजन जिसमें विभाजन के बाद गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। तो आपको पता है जो गुणसूत्र होते हैं वो समसूत्री कोशिका विभाजन में फोर्टी सिक्स होते हैं, पर बाद में भी विभाजन के बाद भी वो फोर्टी सिक्स ही होते हैं। अर्धसूत्री कोशिका विभाजन में फोर्टी सिक्स के बाद वो फोर्टी थ्री उसके आधे हो जाते हैं, यानी ट्वेंटी थ्री हो जाते हैं, क्योंकि उसे चार में डिवीज़न होता है और इसमें दो में डिवीज़न होता है। तो दोनों ही हो जाएंगे या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है जो हमारा आधा जो होता है वो अर्धसूत्री कोशिका विभाजन में होता है, यानी आपका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप एक सब्सक्राइब तो ज़रूर कर सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं करा तो जल्दी लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, निम्नलिखित कोशिका अंगक में कौन कोशिका की आत्मघाती थैली कहलाते हैं? यानी इनमें से कौन सी कोशिका का आत्मघाती यानी जो सुसाइड बैग होते हैं आत्मघाती कहलाते हैं? तो गोल्जी उपकरण कहलाते हैं या माइटोकॉन्ड्रिया या लाइसोम या प्लास्टिड। तो आपको पता है जो लाइसोम होते हैं वो ही आत्मघाती थैली कहलाते हैं कोशिका अंगक में कोशिका की। तो इसमें आपका सी जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर जो आपका नाइन और टेन है वो आपके कथन और कारण बेस्ड क्वेश्चन है, यानी आपको दो कथन दिए जाएंगे, आपको एक अभिकथन होगा और एक आपका कारण होगा। कथन को आपको ए से, कारण को आपको आर से लेबल होता है। अब इन प्रश्नों को सहायता से आपको उत्तर देना होता है। अब पहले हम कथन और कारण का देख लेते हैं। हमें चार ऑप्शन दिए होते हैं। अब अगर आपका कथन और आपका कारण दोनों सही है और कथन जो है हमारा जो कारण है वो सही व्याख्या कर रहा है अभिकथन की, तो हम ए पे टिक करते हैं। अगर हमारा कथन कारण दोनों सही है और जो हमारा कारण है वो कथन की सही व्याख्या नहीं करता, तब हम बी पे टिक करते हैं। अगर हमारा कथन सही है कारण गलत है तो हम सी पे टिक करते हैं। और अगर हमारा कथन सही है, कथन गलत है और कारण सही है तो हम डी पे टिक करते हैं। तो कथन हमें दे रखा है विषाणु वायरस एक प्रोकैरियोटिक कोशिका जीव है। तुम्हारी जो विषाणु यानी वायरस होता है वो एक प्रोकैरियोटिक जीव है, तो नहीं, वो प्रोकैरियोटिक जीव नहीं होता है। अब कारण आपको दे रखा है विषाणु केवल अपने होस्ट मेजबान में जीवित होता है, यानी जो हमारा विषाणु है वो जब किसी बॉडी में रहता है, होस्ट बॉडी में रहता है, वो तभी जीवित होता है। हाँ, ये भी सही है। विषाणु हमारा ना ही प्रोकैरियोटिक होता है और ना ही वो यूकैरियोटिक कोशिका होती है। तो हमारा आप देखिए कारण जो है वो सही है पर हमारा कथन गलत है। आप, आपको पता है जब कथन गलत हो और कारण सही हो तो हम डी पर टिक करते हैं, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको यहाँ टिक नहीं करना, आपको यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं, यहाँ पे टिक करना है। फिर आपको दे रखा है आगे क्वेश्चन नंबर टेन, अभिकथन। माइक्रोटोंडिया को कोशिका का बिजली घर कहते हैं, यानी जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया है उसे बिजली घर कहते हैं कोशिका का, तो हाँ ये कहते हैं, सही है हमारा कथन। कारण हमें दे रखा है माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी का निर्माण करते हैं, यानी जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो हमारा एटीपी का निर्माण करते हैं। तो आप देखिए हमारा कथन भी सही है, कारण भी सही है, और जो कारण है वो सही व्याख्या कर रहा है कथन की। तो हम किस पे टिक करेंगे, यहाँ पे ये बी लिखा है, यहाँ पे आपका ए हो जाएगा, आप ए पे टिक कर देंगे, आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। Thanks for watching video, bye bye guys.